मेडम जी ने गा एक कहानी सुनाओ एदूकेटिड कहानी जिस मैं कोई सीखो मैं भी खड़ाओ गया मैंने कहा मैंने ना अपनी गर्लफेंड को फॉन किया कहानी सुना रही वो ना सो रही थी फिर कुछ टाइम बाद ना उसने मुझे फॉन किया और मैं भी सो रहा था जैसी करनी वैसी भरनी मेडम जी ने गा अच्छा ये गानिया सुनाएगा एक मास्टर बोले सुनाओ ए बी सी सुनाओ तो बोला मैडम जी ए बी सी बोल दो दिया मैंने ए बी सी सुना दे टीचर बोला ओ सुनाओ जन्ता वो बोला मैडम जी ओत्तो सब बढ़िया है आप सुनाओ जी ने का अच्छा पाड़ मतली है मैडम जी ने का रहीम का न कोई भी एक दोवा सुनाओ तो पच्छा खड़ा हो गया और बोला मैडम जी मुझे नहीं आत्ता मैडम जी ने का तुम्हें जितना आत्ता है ना उतना ही सुना दो थोड़ा बहुत आत्ता है उसने का चलो ठीक है सुनाई देते हैं तुम नहीं मानते हो कभी प्यास एक बाटर पिलाया नहीं बाद को आटर पिलाने से क्या फाइदा तुरंती मास्टर खड़ा हो आप बोला चुपर बैठ जा कमीने ड्यूटी के समय मन बढ़का रहा है तो एक टीचर वोली इतने दिन से का थे तुम तो लड़का खड़ा हो गया बोला मैडम जी मुझे न बर्ड फ्लू हो गया था अच्छा पाने बना रहा है बर्ड फ्लू इंसानों को होता है है पाने बनाता है बर्ड फ्लू तो जान बना होता है मैडम जी तुमने मुझे इंसान समझाई का भै आप तो मुझे रोज रोज मुरगा बना देते हो तीचर चप एक साइंस किलास के टीचर थे बोले किलास मैं सो रहे हो क्या तुम तो बोला नहीं सार सो नहीं रहा हूं गृत्वा कर सड़के कारार मेरा सिर नहीं नीचे की और गिर रहा है एक अध्यापक बोले बता होता आज महल किसने बनवाया प्रंद बच्चा खळावा बोला जी सर कारीगन ने बनवाया बोला मेरा मतलब बनवाया किसने था इसने बोला ठेकेदार ने बनवाया था एक टीचे रोला कोई ऐसा बाक सुनाओ जिसमें उर्दू, हिंदी, अंगरेजी, पंजाबी, सब हों इसने का ऐसा बाक क्या है इसकी दीगली बिच नो आंटी है इंदी भी है इंग्लिस भी है पंजाल भी भी है एक बाद है पेपर की रोटी टेंशन का अचार लेंबी की किरणे और सवालों की बहार पेपर लीग हो जाए तो चांदी खेचे जाए और सीनियर से का प्यार मुवारक हो आपको एकजाम काते हो आर एक टीचर ने पूछा बताओ